पंचायत चुनावी यात्रा के दरमियान हम पहुंचे हैं बलिया प्रखंड के मनसेरपुर पंचायत में। पंचायत तो थोड़ा छोटा है, मात्र नौ वार्ड हैं यहाँ पे, चार साढ़े चार हजार वोटर हैं और सब सर्वाधिक वोटरों की जो संख्या है अगर आप जातिगत लें तो कुर्मी बाहुल्य क्षेत्र है। अब यहाँ पे हमारे साथ जुड़े हुए हैं शिक्षक सत्येंद्र नारायण सिंह। इन्होंने मुखिया पद के लिए अपना मन बनाया है कि हम अब इस पंचायत का नेतृत्व करने के लिए आगे आएंगे। पहले मुखिया का चुनाव होता था, अब लोग जिम्मेदारी देने लगे हैं। कई सवाल हैं जो हम इनसे बात करेंगे। सबसे पहले हम आपका स्वागत करते हैं बीटी न्यूज़ में सत्येंद्र बाबू।
धन्यवाद।
आप शिक्षक रहे हैं और गुरु का बहुत बड़ा महत्व होता है किसी भी व्यक्ति के जीवन में।
बहुत महत्व है। जी जी।
गुरु चाहे जिस प्रकार के हों, टेक्निकल हों, नॉन टेक्निकल हों, आध्यात्मिक हों, शैक्षणिक हों, गुरु का एक बहुत बड़ा कद होता है।
सही बात।
आप इस जिम्मेदारी को पूरा भी किए हैं और आफ्टर रिटायरमेंट आप समाज सेवा में भी आए हैं।
जी।
कैसा महसूस कर रहे हैं?
महसूस हम लोग जब जब से होश संभाले हैं, समाज के किसी न किसी रूप में सेवा में हम लोग लगे रहे, नौकरी भी किए, नौकरी से रिटायर भी हुए, तो जो जुनून भीतर से बना हुआ है, दिल में है कि फिर किसी न किसी रूप में सेवा हम समाज की करते रहें। तो यही दरमियान जब ये चुनाव आ गया तो लगा कि सटीक समय है, इसके बाद तो धीरे धीरे मेरी उम्र है सॉरी गिरती ही चली जाएगी, तो आगे सक्षम रहूँगा कि नहीं रहूँगा, लेकिन अभी मैं सक्षम हूँ।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
इस ख्याल से अगर मौका मिले तो मैं समाज की सेवा हम मैं कर सकूँ।
कर सकेंगे। बहुत छोटा सा पंचायत है मनसेरपुर, नौ वार्ड है मात्र।
जी।
पिछले पंचवर्षीय में या आप अपने जीवन में जब से आपको होश हुआ तब से मनसेरपुर का सर्वाधिक विकास किस समय हुआ?
विकास सर्वाधिक क्या कहा जाए, विकास को जो है समय के अनुसार जो है विकास की रूपरेखा भी बदलती जा रही है।
हम्म
पहले कुछ विकास का कुछ अलग मानक था, अभी जो समय है समय के अनुरूप जो है से लोग शिक्षा पर जोर देते हैं, स्वास्थ्य पर जोर देते हैं, बिजली पर जोर देते हैं। ऐसा पहले ऐसी बात नहीं थी, तब भी विकास होता था, अभी विकास हो रहा था।
हम्म हम्म।
समय के अनुरूप जो विकास होना चाहिए वह नहीं होगा, उस गति में नहीं हुआ। हम लोग चाहते हैं कि अब नए सिरे से हम उसको जहाँ भी कमी रही है,
तो पिछले पंचवर्षीय को कैसा देख रहे हैं?
पंचवर्षीय योजना में जो सिस्टमेटिक काम था, काम ऐसा नहीं कि नहीं हुआ है, काम तो हुआ ही। जैसे अब सड़क गली है, नाला है, इस काम तो सिस्टमेटिक है, वो होता ही रहता है, हुआ भी है।
हम्म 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 हम्म।
तो जो और इससे भी कुछ अलग होता है कि कुछ ऐसे भी लोग होते हैं, कुछ हट करके, कुछ लीक से हट करके भी काम करते हैं और रिस्क लेते हैं, ऐसा कुछ काम नहीं हुआ, काम नहीं हुआ।
बिल्कुल। इस तरीके का मतलब आपका कहने का मतलब है कि सिर्फ योजनाओं जो पंचायत से जुड़ी हुई योजना है वो तो आएगी ही, उसको लोग काम करेंगे ही, उसके अलावा कुछ होना चाहिए।
हाँ आएगी, हाँ करेंगे, कुछ नहीं हुआ, कुछ होना चाहिए।
नहीं तो अगर आपको ये जिम्मेदारी मिल जाती है मनसेरपुर का, तो आपका काम क्या होगा, पहला काम?
जी जी। पहला काम है कि जैसे मेरे गांव में जो है सो ये जिस विद्यालय से हम रिटायर हुए हैं, मनसेरपुर मध्य विद्यालय कहलाता है, अब वो माध्यमिक विद्यालय हो गया है, प्लस टू तक की पढ़ाई होगी।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म।
लेकिन ये है कि वहाँ स्थिति जो है कि ज़मीन जो है सो क्षेत्रफल उसका स्कूल का बहुत कम है, और प्रथम वर्ग से लेकर इंटर तक की जब पढ़ाई होगी वहाँ, तो बच्चे लोगों को खड़ा होने की भी जगह नहीं होगी, मुश्किल हो जाएगा।
नहीं मिल पाएगा। हम्म।
तो मेरा सबसे पहला काम होगा कि उससे प्राइमरी स्कूल को निकाल करके तीन जगह प्राइमरी स्कूल बनाना और मिडिल स्कूल को भी निकाल देना, उसमें केवल हाई स्कूल और प्लस टू रहेगा, जिससे कि उस क्षेत्रफल के अनुसार बच्चे लोगों को जो सुविधा चाहिए, आधारभूत सुविधा, वो वहाँ मिल सके।
हम्म हम्म।
और सब जगह होने के बाद छोटा छोटा बच्चा अगर प्राइमरी स्कूल इतना दूर जाता है तो नज़दीक में हो जाएगा।
अच्छा, उस विद्या उस उस विद्यालय को लेकर के हमारे पास भी कई शिकायतें आई थी, हालांकि हम हम वहाँ पे गए नहीं इस चीज़ को देखने आज तक।
जी, जैसे जैसे हाँ जैसे जैसे
मेरे पास शिकायत आई थी कि जो राशन जो वहाँ पे बंटता है बच्चों के मध्याह्न भोजन का, उसमें बहुत बड़ी गड़बड़ी है।
जी जी अच्छा,
बच्चे की उपस्थिति को भी लेकर के कई बार सवाल हुए और कई बार शिक्षक के मतलब व्यवहार को लेकर के भी हमारे पास खबर आई थी।
देखिए, इसी 2021 फरवरी में मैं रिटायर हुआ था वहाँ से।
हम्म।
उसके पहले मैंने प्रधानाध्यापक भी वहाँ रहे थे। बाद में जब प्रोन्नति होकर के दूसरे प्रधानाध्यापक आ गए वहाँ पर, तो प्रभार उनको दिया।
जी।
तो मेरे रहते हुए इस तरह की कोई बात ऐसे थोड़ी बहुत शिकायत सब जगह होती रहती है, है ना।
हम्म हम्म हम्म।
कुछ ऐसे लोग होते हैं जो अच्छे काम करने के बावजूद भी कुछ न कुछ शिकायत की बात ढूंढ लेते हैं।
हम्म।
तो ऐसी बात हुई। और जब से हम रिटायर किए उसके बाद कोरोना काल चल रहा है। कोरोना काल में अब बच्चे को चावले दे दिया जाता है। उपस्थिति तो खैर विद्यालय बच्चा आता ही नहीं है, तो उपस्थिति के संबंध में अगर कोई कहता है कि कुछ गड़बड़ी फड़बड़ी तो संभव ही नहीं है। इस बीच में बच्चा पहुँचबे नहीं किया तो उपस्थिति या अनुपस्थिति क्या होगी।
हम्म। हम्म।
लेकिन उसको खाद्यान्न का जो है, जो सरकार की योजना है कि उसको घरे पर भेज दिया जाता है चावल, तो आता है बच्चा उठा करके उसका गार्जियन ले जाता है।
हम्म हम्म हम्म।
तो अभी तो कोई गड़बड़ी की बात हम लोग नहीं समझ रहे हैं।
किसानों किसानों की समस्या यहाँ पे बहुत दिनों से चल रही है।
हम्म,
बिजली को लेकर के जो जो लोग सब्जी की खेती करते हैं, पपीता की खेती करते हैं या अन्य तरह की खेती जो यहाँ के किसान करते हैं, उनको बिजली के द्वारा पटवन की व्यवस्था नहीं कराई गई है।
जी हम्म, हाँ ये बात है कि जैसे बिजली की स्थिति जो अभी है सुधरी है, ये सब कोई कहेगा कि बिजली की स्थिति बिहार में सुधरी है।
हम्म। हम्म।
पहले के बनिस्पत अभी लोग अठारह घंटा कम से कम बिजली लोग पा लेते हैं, लेकिन खेत खलिहान में जो है सब किसानों को जो सुविधा चाहिए बिजली से, घर घर तो सुविधा हो चुकी है, लेकिन किसानों के लिए जो सुविधा होनी चाहिए वो अभी तक नहीं हुई है।
नहीं हो पाई है।
हाँ, नहीं सुलभ नहीं हो पाई है।
हम्म। मवेशी पालकों के लिए कुछ विशेष यहाँ पे काउसेट वगैरह का जो निर्माण हुआ होगा उसमें आपको कितनी पारदर्शिता नजर आती है?
मवेशी के लिए खटाल वगैरह जो है या उसको जो पशुशाला है, इसको तो हम लोग अब इक्का दुक्का सुनते हैं तो देखने में तो नहीं आ रहा है कि कहीं पशुशाला के लिए सरकार की तरफ से कुछ मिला है, काम हुआ है, है ना।
हम्म। हम्म।
पशुओं का जैसे टीकाकरण है या उसमें जो है सो उसको जो एक पहचान चिन्ह जो दिया है वो सब तो हुआ है, है ना।
हम्म। पशु शेड में बड़ी धांधली
पशु शेड में अब, अब धांधली की बात मेरे कान तक नहीं आई है जो बात है, लेकिन देखने में नज़र कहीं नहीं आ रहा है कि पशुशाला भी कहीं कहीं बना है, है।
बना आप देख भी नहीं पा रहे हैं।
और किसान को लाभ, हाँ किसान को लाभ मिला है, मिल रहा है, सो देखने में नहीं लग रहा है।
अच्छा। आवास योजना में, शौचालय की योजना में अक्सर वसूली की बात आई है सामने, मनसेरपुर की क्या कहानी रही?
हाँ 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 जी हाँ, वसूली की बात तो मेरे कान में भी आई है कि शौचालय जिसको जिसको उपलब्ध कराया गया है उससे भी कुछ लिया गया है, ये इंदिरा आवास में भी कुछ पैसा लिया गया है।
हम्म। हम्म।
इस तरह से काम, हाँ हाँ एकदम सहमत है, इसमें कोई दो राय की बात नहीं।
अच्छा, इस आरोप से आप सहमत हैं? तो आप अगर जीत करके जाइएगा तो जो राशि वसूली गई वो राशि बढ़ा दी जाएगी वसूलने के लिए या वो हट जाएगी?
वसूली हट जाएगी, राशि बढ़ाई नहीं जाएगी, बल्कि ऐसा काम नहीं हो, कमीशनबाजी नहीं हो, नहीं हो।
कमीशन खोरी नहीं होगा। लेकिन श्रीमान एक सवाल हम आपसे और करेंगे इस विषय को लेकर कि जो परिस्थितियां दिखाई पड़ती हैं प्रखंड में, वो चीज और कमीशन खोरी का अन्योन्याश्रय संबंध हो चुका है।
जी।
ऐसे में किसी भी योजना को अगर आप मुखिया हो जाते हैं, यहाँ की जिम्मेदारी आपको मिल जाती है, तो आपको योजना लाने में भी कमीशन देना होता है। इस व्यवस्था को आप कैसे पार कर पाइएगा?
अब ऊपर का जो सिस्टम है, अब तो सु, सु, जो सिस्टम है उसी के अंदर हम लोग रहेंगे।
उसको लागू रखना पड़ेगा। हाँ हाँ।
तो अब सिस्टम उसमें हमको कामें बाधित कर दे तो उसके लिए तो कुछ तो उस समय समझौता करना पड़ेगा, कोई नया रास्ता निकलना पड़ेगा।
हम्म। हम्म हम्म।
अब कामें रुका रहेगा, मेरा तो बस वीडियो पर नहीं हो चलेगा, मेरा बस डीएम पर तो नहीं चलेगा, उसके अधीन है।
नहीं, जब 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 सर कमीशन खोरी ऊपर से ही हो रही है, यहाँ से लेके बड़े से बड़े ओहदे पर बैठने वाले लोग कमीशन खोरी में व्याप्त हैं, तो ऐसी परिस्थिति में आप ज़मीन पर काम जब करेंगे तो लोग उसमें गुणवत्ता खोजेंगे, क्वालिटी खोजेंगे।
जी। हम्म। जी। जी।
तो कमीशन खोरी जब हो जाएगा तो क्वालिटी मिलेगी क्या?
मेरा अनुभव है क्या कि अगर जनता का काम है, जनता मेरे अगल बगल में रहेगी तो कमीशन खोरी नहीं भी होगी तब भी काम बढ़िया हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
जो जनता के लिए जो भी जो भी काम होगा जनता के लिए होगा।
हम्म।
अगर जनता वहाँ खड़ी है कि कमीशनबाजी नहीं हो, है ना, किसी को कमीशन नहीं दिया जाए, तो मेरे अगल बगल में उनको रहना ज़रूरी है कि वहाँ भी हम तन करके कहेंगे कमीशन खोरी यहाँ नहीं है, नहीं चलेगा और सही काम होगा। जनता देखेगी आँख से कि हाँ ये सही काम हो रहा है।
क्या कहना चाहेंगे आप अपनी पंचायत की जनता को आगामी चुनाव को लेकर?
जो उनकी अपेक्षा है जनप्रतिनिधि से, वो लोग बहुत चाहते हैं कि जनप्रतिनिधि ऐसा हो, तो उसकी भी जो है सो कुछ न कुछ समस्या उसमें आ जाती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं सही काम करने के बाद जो है सो उसको ऊपर प्रहार भी माने करते हैं, शारीरिक प्रहार भी करते हैं, कुछ उसको प्रताड़ित भी करते हैं।
हम्म।
तो ऐसी परिस्थिति में जनता का अगर सहयोग रहेगा तो ऐसी परिस्थिति नहीं आएगी और लोग जो है सो तन करके काम करेगा, सही काम करवाएगा। जनता की इसमें ज़रूरी है कि वहाँ रहे।
जनता को स्ट्रिक्ट होना चाहिए।
हाँ, उसमें जनता को भी सामने आना चाहिए।
अच्छा, सब लोग सब कुछ के व्यवस्था में जुटे हुए हैं, आप टीचर रहे हैं, आप उस व्यवस्था में तो जा भी नहीं पाइएगा, चूँकि दारू पिलाना, मांस मुर्गा का भोज करना, आ, पैसा बांट देना।
जी। हाँ हाँ हाँ। मांस मुर्गा ठीक, जी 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 हाँ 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 हाँ।
अभी छठ है, कोई सूप बांटेगा, कोई नारियल बांटेगा, कोई साड़ी भी बांटेगा,
हम्म, हाँ बहुत बांट रहा है, बांट साल भर से बांट रहा है वो लोग।
तो आप नहीं कर पाइएगा,
नहीं, साड़ी धोती नहीं बांट पाएंगे हम लोग, नहीं।
नहीं बांट पाएंगे, गमछो नहीं,
दारू दारू भी नहीं पिलाएंगे, मतलब क्या
तब तो वोटे नहीं देगा कोई।
वोट देगा, बहुत वोट है वो वोट देगा।
देगा कैसे दे देगा वोट?
जो दारू नहीं पीता है, जो दारू नहीं पीना चाह, देखना नहीं चाहता है, हाँ आगे आना होगा जी।
मान सम्मान की रक्षा के लिए लोगों को आगे आना होगा, नहीं
सब लोग दारू नहीं पीता।
तो ये थे हमारे साथ सत्येंद्र सिंह, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि मैं किसी भी प्रकार का प्रलोभन दे करके वोट नहीं मांगना चाहता, क्योंकि इससे सामाजिक कुरीतियां फैलती हैं और समाज में दरार उत्पन्न होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। ऐसे में आप तमाम लोगों से मेरा भी अपील है कि जो व्यक्ति आते के साथ भ्रष्टाचार फैलाने में आपका सहयोग लेता है, आपको पैसा देता है, आपको शराब देता है, आपको भोजन कराता है, आपको भोज में आमंत्रित करता है, ऐसे लोगों से खाइए तो ज़रूर, लेकिन वोट देने के वक्त ये सोच लीजिएगा कि जो आते के साथ करप्शन फैला रहा है वो आने के बाद क्या करेगा। आप कहीं मत जाइएगा, बने रहिएगा BT News Bihar के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।